नमस्कार दोस्तों इश्वर सदाव आपका बला करें और आपकी जोला इश्वर के आश्ववाद से हबेशा भरी रहे तो दोस्तों आप बात करेंगे कि यदि आप सपने में साप को खा जाते हैं या आप साप का मास खा रहे हैं तो इन सपनों का क्या मतलब होता है देखे यदि सपने में साप की बात की जाए तो विविन देशों में विविन विविन रूपों से सापों को देखा जाता है कितनी बार होता है जो लोग बार बार सर्प देखते हैं वो काल सर्प दूश से भी पेड़ित होते हैं या सर्प उन्हें को जीवन में संकेत देने हैं, आपने देखा होगा कि जब भी बहुत लोग ऐसे होते हैं, जिनको सपने में साप बार बार दिखते हैं, पहले उनके जीवन में थोड़ी परिशानिया, कठनाईया आती है और उसके बाद उनका जो जीवन है, उसमें उनको त निश्चित रूप से राहू और केतु प्रिवेल करते हैं, मतलब वो एक तरह से आपके पूरी कुंड़ी के सभी ग्रों को अपने अंदर कर लेते हैं, अब यदि राहू मजबूत है, तो निश्चित रूप से एक अच्छा राहू, जहां पर वो अच्छी तरह से काम करने आ रहा है, लेकिन उसका काम करने का तरीका है, जो रिजल्ट देने का तरीका है, वो परिशानी भराएगा, क्योंकि वो राक्षस है, और राक्षस जब भी कुछ देता है, तो परिशानी के साथ देता है, तो यदि आप देखेंगे, कि सपने में साब बार बार आपको और यदि आपकी किसी वज़े से कोई नुकसान भी होता है तो याद रखे वो नुकसान आपको जिन्दगी में एक बड़ा लैसेंसी खाने के लिए आ रहा है ताकि जिन्दगी को सही रंग से सीख सकें तो यदि आप सपने में साप को खाते हैं तो इस अपना खराब नहीं हो होता है एस अपना बताता है कि निकट भयश में आपकी जो भागे उसमें उनत्ती देखने को मिलेगी हो सकता है कि प्रारम में आपको थोड़ी परिशानी कश्ट दिक्कत देखे लेकिन उस वक्त आप यह सोचे कि प्रभू जो भी कर रहें वह अच्छे के लिए कर रहें न कह सकते हैं कि एक अच्छा सपना होता है बहुत लोगों को जो लोग सापका मास खाते वे सपने में खुद को देखते हैं उन्हें अनिक्सपेक्टेड मतलब अप्रत्याशित रूप से कहीं भी धन प्राप्ति की भी संभावना होती है तो कह सकते हैं कि सपना एक अच्छा स जानकारी पसंद आई होगी ऐसी रोचक जानकारी के लिए क्रिप्प्याप हमारे चानल को लाइक सब्सक्रेब और शेयर रवश्य करें तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार